यहां से किसका किसका जिन्दगी पर बाद हुआ है कमेंट करके जरूर अरे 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 कम लाइट तो दे दो अश्कार दोस्तु सागत है आप सभी लोगों का एक नए वीडियो के साथ दोस्तों आज की सीडियो में होने वाली है अब दोस्तों आज करेंगे तो आप लोगों को पूरा जरूर देखेगा वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कर लिजे और अगर आप लोगों इस तरह के वीडियो चाहिए तो कमेंट पर जरूर बता दीजेगा चलो चलते और मिलते आप से राश्त तो गाइस फाइनली मैं अ हूँ और अभी मैं ताता टोपे नगर से निकल कर जा रहा हूँ बर्रा आड की तरफ बर्रा आड से होते हुए जो है विजे नगर पे चलके जो है मुझे अपनी आईडी चालो करनी है सामने अगर आप देख रहे हो तो यह जो है बर्रा आड का कॉलेज है केडिया में जहा आप देखिए यहां से जो है उन्होंने पढ़ाई की है और अभी हम निकल लाएं इदर से इदर से चलेंगे अभी चारा होते हुए बिजय नगर बिजय नगर पर हमको जो अपनी आईडिया है वह चालू करना है चलके और इदर पर एक मार्केट भी लगती है जो की लगने लगना सुरू हो गई है बर्रा आइड़ की और भर्रा आट में है फला भी हम और हैं से निकल लहें हैं और इस तरह के करा आप लोगो वीडियो चाहिए तो मैं और वीडियो जो है वह बनानी की कोसिदों करूँगा लेकिन आप लोगों को सपोट और करना पड़ेगा और ज देखो तो यह कुछ है बाकी आप लोग प्यार और सपोर्ट ऐसी करते रहो जल्दी से एक लाग जो है सब्सक्राइबर भी कम्प्लीट होने वाले हैं हमने सोचा कि भाई काफी दिन से मैं वेड कर रहा था और सोच रहा था कि जो है मोटर व्लॉगिंग भी शुरू करें और अब लोगों को जो है एक बार मैंने वीडियो बनाया ही था तो उस समय सेट अब नहीं हुआ था आ चुके है यह बर्राट वाला बाई-पास है यहां पर और यह भी देखो इस तरह से है अभी यहां पर एक थोड़ी दिक्कत यह है कि वहीं सब गाड़ी आड़ी क्योंकि इ अभी क्या है यह देखो यह कुछ इस तरह से महौल हम दिन है तो दोड़ा तो मेंने सोचा चलो अभी इससे सुरुवात करते हैं क्योंकि राद में भाई कौल्टी का थोड़ा इसू हो जाता है क्योंकि अभी गोप्रों तो भाई राट में उतना अच्छा नहीं आ पाएग जहां से हम लोगों के order लगते रहते हैं यह कुछ इस तरह से CTI 14 आप लोगों को देखने को मिला है और इदर से अगर आप इस तरफ जाते हो तो गोविन नगर है ननलाल 14 आप है और सामने और विजय नगर के इस तरफ चले जाएंगे और ये अभी वन वे है जरसल क्या है कि अभी वापस उदर से भी लोग आ जाते हैं कभी-कभी लेकिन चलान कड़ते हैं दिन में आना है तो भाई सब घूम के एक-दो क्लिमीटर का चक्का लगा लो नहीं तो पांच चछे रुपय का जो है नोगो चलान कड़ जाएगा अभी यह देखो एक चीज और दिखाओ यह साब लोगों का जो है आ रहे हैं इनका कोई दिक्कन नहीं है अगर हम लोग ऐसे अगर उल्टा आ जाएं दिन में ना तो वही सब चलान कड़ जाएगा लाल अभी हम जो है दादा नगर क्रॉस कर चुके हैं और पहुचने वाले हैं बिजय नगर जो है बस पासी में है चुके हैं और यहीं से जो है हमारी चालू होगी भाई तो अभी यहां पर पासी में हम लोग आईडी चालू कर लेंगे क्योंकि टाइम जो है वो पूरा होने वाला होगा लेट आया था तोड़ा मैं घर से क्योंकि 15 मिनट का यह सामय लगता है और 15 मिनट से अधिक हो गया दवाई गिक्स इनकंपलीट तो यहां पर हम खड़े होके पहले जो है अपनी आडी को जो है वो चालू कर लेते हैं फिर मिलते हैं आपसे आईडी जो वह अपना चालू हो चुकी है और प्रोसेस हो गई इन प्रोसेस तो आइडी जो हो गई है पांच आट पर आड़ी जो ह और लग जाएगा तो अभी हम जश्ट आ चुके हैं मरियामपुर वाला जो रोड है यहां पर जो है रेस्टरंट है अभी है अमित इस्पेसल चार्ट यहां पर जो है और लगने की संभावना रहती है तो अभी वो देखो उधर पर एक बंदा खड़ा हुआ है उधरी पर चल अभी जो है सुचना मिली हमने का चलो सल के देखते हैं कैसा क्या है वैसे भी और तो भी लगा नहीं है और जब लगा तो देखेंगे और वहां पर काका देव में यहां जड़ताल कर रहे हैं अचली है क्या कि कंपनी नहीं इतने जाता रोपे जो है डाउन कर दी है कुछ कह है देखो नहीं सुरवात में जब कंपनी गिक्स लाई थी तो उसमें प्रोमिस किया था कि हम रुपए जो है वह बढ़ा के देंगे तो बीस रुपए दे रही थी एक किलमीटर का जिसमें जाना भी रहेगा आना भी रहेगा और अभी क्या दे रही है अभी दे रही है जिस अधर पर जा रहा था तो उधर पर जाने में लगा हुआ था यह मेरे पास एक ओर लग गया है यह सास्त्री नगर का ही है कि एक वाक से लगा हुआ यह देखें पुछ 75 रुपेस का और लेगे कहा जाना है चलो इसको टिक मार देता हूं कंफर्म और यह लेके जाना है हमको पर जाएंगे यहां पर बिल देखेंगे बिल में पता चल जाता है कहां पर लेकर जाना है यह 17 टावर 6-9 अब यह दूर का ओडर है कहीं का रात अधर पर मेंने सचा चलो देखते हैं लड़के स्ट्राइक वगरा करने हम लगे हुए लेकिन फिलाल अभी और जो है वो लग यह है केक वाक केक हाउस तो फिलाल और तो मैंने लिया है और यह जो है 11 किलो मीटर जो है और लेके जाना है 11 किलो मीटर अगर आप देखो यह कुछ 11 किलो मीटर है और लेके कहां जाना है यह कल्यान पूर में जो है लेके जाना है यह बिठूर रोड पे तो जो बिठूर र करते करते जो है हो जाएगा तो फिलाल अभी हम ओडर जो है लेकर निकल चुके हैं और पहुच गए हैं करीब एक किलो मीटर दूर वहां से एक किलो मीटर नहीं होगा 800 मीटर के आसपास होगा और यह है नीर चौरहा कि अपसिक पास में काका दिव में इंटर करने वाले हैं और का दिव में आज लड़कों ने जो है कर रखी है इस्ट्राइक अभी अभी जो है मेरे एक दोस्त का फोन आया था बोला है रितिक भाई हाप अडर ही नहीं उठाने दे रहे हैं अब बोले क्या कर सकते हो ब मेरे ऐंग सैक्राइब लगंडे वह तो कि दर पर जो है के मैं इतर युसे निकल वह चल आओं स्ट्राइक वीब बहुंगा बटने में लगे हुए हैं और यह हैं कि रहे हैं बैदकि दिख नहीं हरे हमको और इदर पर भी पूरा काली जबाए है और शब्गह सब्सक하세요 स्ट्राइक होने में लगी हुई है गोली दे दिया क्या शायद बंदन दिखर दिआ कर रहे हैं कानपूर का कोचिंग मंडी है तो यहां पर बहुत दूर दूर से लड़के पढ़ते हैं सभी हम घीता नगर क्रॉसिंग वाले रोड पे पहुंचने वाले हैं और वहां पर तो भाई कुछ देखना को मिला नहीं अभी दोस्त का फोन आ है प्रोसिंग गीता नगरवाली और यहां पर चारो तरवा लोगों को जो है कोचिंग लाइबरेरी जो है वह देखना को मिली के जितने लड़के हैं सब घुमरें ने वाले यहां पर पढ़ाई कर रहे हैं यह देखो यह कुछ इस तरह से और मेरे पास जो है लगा हुआ है ओ भी नहीं सकते हैं दूसरी चीज रोड़ भी देखना है अगर ज्यादते चला देंगे तीस में भी चला देंगा रोड़ खराब है तो वह खराब हो जाएगा तो 20-25 चलना पड़ता है और साथ में रोड़ के इसाब से भी देखकर तो यह कुछ इस तरह सभी हम जो है कीतना अगर ग्रॉषिंग पहुचने वाले है और वहीं से जो है हमारा हाइवेश तरह हएंगे और यह वाली मेट्रों आप चालू हो गई है चलिए अभी चलू होने वाली है कुछ दिनों बाद को कि 2024 में चलने का उसका प्लान था लेकिन अभी कुछ टाइम लगेगा क्यूंकि भी काम होने में लगा है यहां पर देख रहे हैं लडाई होने में लगी वीच रास्ते पर और क्रासिंग खुला है तो चकून है अधर वाइस जो है बंद होता तो फिर मरवाद होता और कुछ नहीं तो यह है गीता नगर क्रासिंग इसको बोलते हैं अब अभी इस रोड पे बाई यह वाले रोड पे पूरे रोड पे जो है नों इंट्री हो गई है नों होने की वज़े से पूरा करीब दो क्लो मेंटर का चक्क लगा तो गीता नगर मेट्रो स्टेशन इसके नीचे से होकर घूम के वापस जाना पड़ता है, अगर आपको वापस जाना हो ना, तो चक्कल लगा के जाना पड़ता है, अगर आप जो है रावतपूर आते हो, रावतपूर से असोचते हो कि मुझे वापस से मुड़के जो है, मोत कि अभी हम गीतन अगर मेट्रो इस्टेफन पर पहुंच चुके हैं इधर पर तो रोड वगारा सही है थोड़ा चला लो कोई दिख करना है गाड़ी लेकिन अंदर के रोड वगारा जो है थोड़े गड़वड हो गए हैं क्योंकि ट्रैफिक तना जाता रहता है कानपूर में दूसरी चीज की बारिस हो गई इसके बाद जो है गाड़ी अगर चल गई अच्छे से तो रोड जो है उखड़ने लगता है अभी यहां पर तो चलो ठीक है कि रोड अच्छा है तो चार्जी सा चले जाओ कोई दिख करना है चलते हैं और आप लोगों को कैसा क्या महौल है अब लोगों को पूरा दिखाने की कुसिस कर रहा हूं थोड़ा जो है वीडियो लंबा हो जाएगा 20-25 मिनट का तो कोई दिख करना है लेकिन आप लोगों को जो है फूरा दिखाने की कुसिस करूं कि कैसा क्या महौल है और यह देखो अभी ट्रेन आने ही वाली थी ठीक सम आपकेworm हम अब हम जो और हम आचुकर हैं यह है यहां पर कानपूर Metro का जो कर वोलते हैं क्या भूलते उसको जहां पर सारी Metro आप खड़ी होती है भी ए सामने उपर देखो वो मेट्रो जा रही है अगर आप लोगो देख पा रहे होंगे तो उपर जाने में लगी हुई है अपना गुर्देयों चारहा मेट्रो इस्टेशन सामने अगर आप देखो यह कुछ इस तरह से और थोड़ी मैंने जो है क्वाल्टी कम रखर रही है क्यों कि जो मेरा फोन है ना वह इडिटिंग के दौरान उसका ले नहीं रहा था तो जो है मैं जो है अभी टैने टेश्टी एपिस पर ही सूट कर रहा हूं यह वीडियो तो जितना हो सकेगा वह आप लोग मैनेज कर लीजेगा जो है अभी क्या करें या फोन दूसरा लें अगर यहां चैने करनी है या फिर लैपटाप वगयरा से इडिट करें अब लैपटाप हैं अपने पास में और जो पुराना वाला फोन तो इसमें फोर के सपोट करता था लेकिन नया वाला जो फोन है इस पर कर सफोट ही नहीं करता है यह जो है मुझे टैने टीपी पे 60 एपीस पर जो है वह सूट करना पड़ा रहा है तो फिलाल अभी हम पहुझने वाले हैं सीयस जे मेट्रो स्टेशन पर स्टेशन जो है बस यहां से कुछ ही दूरी पर है और कि यहां पर भी जाम लगा हुआ है कि क्रोसिंग खुली है तो जाम तो ही तो सामने है सीयस यह मेट्रो स्टेशन अभी तक तो मैं पहुंच गया होता है यार इन लोगों के चकर की वज़े से ना गाड़ी चला निस्ते बनती है ना कुछ देखो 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 चाचा की कि इसे इसे लोग पड़े हुए है कुछ खेहिनों पर रही है तो खिलाल सामने है विस्विद्याले जो है वह मेट्रो स्टेशन पहले इसका जो है सुरॉत में सीयस यह मेट्रो स्टेशन नाम रखा गया था श्यत्यप्रति सिहाजी महराज यूनिवर्सिटी के नाम से और लेकिन अब आप इसको सीयस जैया मेट्रो स्टेशन और जस्टिस्टी के बगल में है जो ड़ीर विस्विद्याले मेट्रो स्टेशन और यूनिवर्सिटी जिसको बोलते हैं अगर आप देखो यहां पर भी जो और प्रोग्राम साइज है कुछ आदेखो यह इस तरह से है जरूरा द्याइगा जो लोग चानपूर से ना उन लोगों को पता ओगा कि किसका इसंदट की बरभाल वा उसके बारध जैसन पड़ेशन पड़ेगा बीच में मतलब गुर्देव जब आप गुर्देव से निकलोगे तो इसके बीच में थोड़ी ज्यादा दूरी है बाकी जो है सारे मेट्रो इस्टेशन जो है वह पाग अरे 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 कम जब कम लाइट तो दे दो की भऑशाना गुष्धस पर दे रहे हैं बन्दा न पुल्ष गुषएड़े चला जा रहाए वह पताओ इसा इसे लोग भी दिखा दिल्माट ना वो डीपर दे रहा है ना कुछ कर रहा है बस घुषेड़े चला जा रहा है अब क्या करोगी खुद के कंट्रोल में न करो भाई गाड़ी गई अभी आ चुके हैं यहां पर भी जाम है वो लगा हुआ है क्रेड निकली है तो यहां का भी जाम अभी तक नहीं खुल पाया है तो चलो यह जाम अगेरा जो है वो क्रॉस करते हैं और कुछ इस तरह से भी हम जो कल्लानपुर आने ही वाले हैं क्योंकि क्ल्लानपुर ही है यह समलो हमको चलना है बिठूर रोड पे तो काफी दूर का ओडर लगा हुआ था और रोपया वगयरा तो वही है अभी आपको मैंने जब लाड़ा लगा था तो दिखाई दिया था कितना साइच सुस्तर रुपय का था और इसे ही था और उसमे सफने बाइस दुन चाहलीच रुपय का बटोल अपना चला गया चालीच रुपया लगलो चला गया अर लगा संसे 50- recreate में जो है जाओ अपना रिस्क ले कर जाना है तो गाडी भी तोड़ो खुद भी लगे रहो और लाजसे जगा पे जो है गारी चलाने पे रिस्क तो वह तो तब जाके जो है 37 रुपय बचेंगे मेरी को अभी हम जह है यह देखो यह कल्दानपूर है नहीं फिसारी हो चुकी है तो अरौप्लिक पैकानपूर जो है बिखारे उनको भी तो जवाब देना रहता है कि इतना ज़्यादा ट्रैफिक क्यों हो रहा है अब यहां पर देखो चाचार लाइन लगने की वज़े से लग गया जाम यही अगर सिंगल या डबल लाइन हो पाई फोन आ रहा है किसी का किसका आ रहा है पता नहीं मेरे को यार सामने आप देखो सामने जो है कलानपुर मेट्र इस्टेशन और तिरहा है कलानपुर का तो अभी दरी से मेरो को आंगे से मुझने का है बिठूर पे सामने अगर आप बोड़ देखो लगा हुआ है उत्तरप्रदेश परटान वीवा का बोड नंगा बैराज और बिठूर पर जाने वाले लोग जो है वो इधर पर मुड़ जाएं जो कि नाना राउग पार्क अगर जाना है तो इधर पर ही जाएं तो भी जल ला है इतरी पर तो अभी आंगे से निकलते हैं और यहां से मुड़ते सामने है कलैनपूर मेट्रो इस्टेशन इसके बाद एक और मेट्रो इस्टेशन है जिसको बोलते हैं आयाइटी और उसके बाद जो है चलो भाई ठीक टाइम पर खुल भी गया और मेरों चलना है रुद्धरा ग्रिंस करना है तो फिलाल अभी जो है हम आ चुके हैं इस रोड पे और यह है बिठोर वाला रोड तो कुछ इस तरह से अभी देखो सामका समय हो रहा है मैंने सुचा चलो इस ऐसे एक वीडियो वह पूरा कंप्लीट करें अभी तो शुरुत कर रहे हैं दिरे दिरे आप लोगों को सब्सक्राइब बना कर दिखाना शुरू करूंगा क्योंकि अभी जो है अभी मैं भी जो है ज्यादा एक्षन कैमरे से में वीडियो शूट नहीं किया है इस तरह से मोटो ब्लॉगिंग करके अब जैसे जैसे मैं वीडियो बनाऊंगा तो थोड़ा अंदाजा लगेगा कि क इस तरह से जो है कैमरे का एंगल सेट करना है वो सैदा आफ लोगो को देखकर कैसा लगाता है करके जरूर बताएगा और इंप्रूव करोंगा कि जो मीटर है ये आप लोगों को दिखे साथ में रोड भी दिखे कुछ इस तरह से डौब करूंगा लेकिन अभी बाई क्या क लोग बना लेते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं कि कैसा क्या महल है तो अभी हम यहां पर आ गए हैं और चलते हैं पहुंचते हैं लोकेशन पर क्यूंकि फिर वीडियो जो है वह काफी बड़ा हो जाएगा और साम भी दिरे-दिरे हो रही है तो इस राष्टे पर आ चु सब्सक्राइब बठाना आ जाए कम एक अवार्ड तो मिली जाए यूटूब की तरफ से इतने सालों से मिनत कर रहे हैं बाकी आप लोगों को में देखो वीडियो बना के दो दिखाता ही रहूंगा अभी जो हम आ चुके है कानपूर जो है जो आवास प्रितकड की जो है यह खी और यह चुके और यह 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 आँगे चलके रुद्रह कर चाह सब्सक्राइब शाइंघने चुके हें ऑटलम के जो है बिल्डिंग है बन नहीं है कानपूर में और कानपूर भी जो है बिल्ड़गों का सहर या फिर प्रोग्रस पे है उन्नत की और बढ़ता हुआ अभी फिलाल हम आने ही वाले हैं साथ रुद्रा ग्रिंस पर क्योंकि जश्ट अभी हम आ चुके हैं यह रिवेरा करके है बिल्डिंग यह कुछ इस तरह से आप रिजोट है या क्या है नहीं पता है दर पर भी देखो नो इंट्री है तो रॉंक साइट से जाना पड़ेगा मे करेंगे जो है वह जो कानपूर का फेमस मंदिर है जिसको बोलते हैं वह भी यहीं पर पड़ता है अब यह कुछ इस तरह से अभी कानपूर के बाहर हम आ चुके यह समलों अभी बिठूर की तरफ जा रहे हैं यहां से बिठूर की दूरी होगी करीब वही साताथ किलोमेटर जो है यहां पे तो यहीं पर रुद्रा घ्रींच करके जो हैै मैं चुके अब यहीं है साथ लगता हो यही रही है और रुद्रदश ग्रींच है तो यहीं यहीं पर और देना है गाड़ी यहीं तो हो गई है अपड़ी अभी हमको अंदर चलना है अंदर पर बीलकुल लाउच में आइन हाँ हो गई तो इंट्री हो चुकर भाई और चल के लाउच में यह को देना है चल के जो है विवक से अंदर आगया पास में एक दूर है तो बोले भाई दूर है नखा चलो पिर भाई किस चलते हैं तो टावर सिक्स है देस्टिनेशन विल बी ऑन दे राइट लाश्ट में है भाई टावर सिक्स तो बिल्कुल ओ बाई यह आ चुके कि यहां पर साथ कुछ प्रोग्राम अगेरा भी चलना है तो यह सोसाइटी में है और देना है चलके अभी हम टावर तरी पर आगए अरे भाई काफी दूर है पैसाल आता तो मेरा जो है करीब पंदा से बीस मेंद्स का समय जो है वह ऐसे ही निकल जाता टावर सिक्स लाश्ट और 17 रोपाय लॉंग डिस्टेंस पे टोटल जो है 95 रोपेज मिले है और गाड़ी अभी जो है चल चुकी है करिए 17 किलोमीटर और अभी जो है 11 किलोमीटर मेरे को वापसी जाना पड़ेगा हम करने के बाद जो है परणाम जीरो निकले तो फिर मज़ा नहीं आता ना भाई तो फिलाल और जो है वो मेंने डिलीवर कर दिया है और यहां से अभी जेस्ट रिटर हम लोग निकल लए है और जैसा कि मैंने आप लोगो बोला ही था कि 11 किलोमीटर है अब 11 किलोमीटर जो मुझको वापस जाना पड़ेगा क्योंकि यहां पर जो और वो नहीं लगने वाल थोड़ा तो उदर से भी जा सकता हूं लेकिन मैं फिर सोचना हूं कि कल्यानपूर के तरफ से चल चला जाओ क्योंकि साथ अगर उदर हो से हो सके तो और वगेरा जो है वो लग जाएगा और जैसा कुछ होगा तो देखेंगे आंगे चलके लाल घूम के जाना पड़ेगा बस यह है वाई देखो एक और करते करते हो गई है रात और क्या बता अभी तो जश्ट अभी हम यहां से निकल लाएं वापसी के लिए यह थी रुद्रा ग्रीन्स जहां पर अभी मैंने और डिलीवर किया है यह अगर आप देखो यह कुछ इस तरह से अब जाल ऑडर जो है वो डिलीवर हो चुका है और जश्ट रात भी होने वाली है बाकी आप लोगों को वीडियो देखकर कैसा लगा है कमेंच करके जरूर बताएगा वीडियो अच्छा लगा आप वीडियो को लाइकर के चैनल को सब्सक्राब जरूर कर लिजे मिलते चली नहीं वीडियो को हुआ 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 है